नमस्कार दोस्तों, आज आपका फिर से स्वागत है हमारे इस YouTube channel the way to IAS में। फ्रेंड्स, आज जो हम बात कर रहे हैं वह कह रहे हैं कि काले जज के अपमान का बदला उनके वंशज ने प्रधानमंत्री अर्थात पीएम बनकर लिया। फ्रेंड्स, इस टॉपिक को समझने के लिए हम चार एस्पेक्ट में इसको डिवाइड करते हैं। सबसे पहले 1861 1861 का इंडियन हाई कोर्ट एक्ट, इसको जानेंगे। उसके बाद 1883 का एल्बर्ट जो बिल है उसके बारे में जानेंगे, और एल्बर्ट बिल के लेकर के जो कंट्रोवर्सी हुआ है उस पे जो भारतीय जो इंडियन इंटेलेक्चुअल वर्ल्ड है उनका जो रिएक्शन है उनको तीसरे पॉइंट में समझेंगे। और अभी जो प्रधानमंत्री बने हैं ब्रिटेन के rishisunak, उनके बारे में समझेंगे। इन चारों पॉइंट को अगर आप एक साथ मिला देंगे तब आपको समझ में आएगा कि काले जज के अपमान का बदला एक भारतीय प्राइम मिनिस्टर ने कैसे लिया। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं 1861 का जो इंडियन हाई कोर्ट एक्ट है। जब हम यहाँ इंडियन की बात करते हैं तो उसमें बांग्लादेश और पाकिस्तान ये भी सम्मिलित हैं। फ्रेंड्स, ये जो एक्ट हुआ था इसमें भारत में जो जुडिशरी है उसमें एक यूनिफॉर्मिटी लाने का प्रयास किया गया था। इसमें तीन हाई कोर्ट बनाए गए थे इस एक्ट के तहत, कलकत्ता में, मद्रास में और मुंबई में। इस हाई कोर्ट से पहले एक सुप्रीम कोर्ट था कलकत्ता में, लेकिन यहाँ पे तीन और हाई कोर्ट बनाए गए। साथ ही साथ ये जो यूनिफॉर्मिटी लाने का जो प्रयास किया गया था, इस यूनिफॉर्मिटी लाने के प्रोसेस में भारतीय भी अंग्रेजों के समान न्यायाधीश बन सकता था और ये भारतीय न्यायाधीश अंग्रेज और भारतीय इन दोनों से संबंधित जो मामले हैं उनमें सुनवाई कर सकता था। फ्रेंड्स, यहाँ पे एक चीज और ध्यान देने की बात है कि जो उस समय में न्यायालय प्रणाली था, न्याय की जो व्यवस्था थी, उसमें दो तरह के व्यवस्था था, एक दीवानी था और दूसरा फौजदारी था। जो दीवानी का मामला होता था उसमें अंग्रेज और भारतीय जज, इन दोनों को अंग्रेज अर्थात व्हाइट लोग और जो भारतीय थे, इन दोनों से संबंधित जितने भी मामले होते थे उन पे सुनवाई करना और न्याय करने का अधिकार था। जो फौजदारी का मामला था उसमें उसको दो भागों में बांटा गया था, एक नगरीय क्षेत्र और एक ग्रामीण क्षेत्र। नगरीय क्षेत्र का मतलब होता है कि वो उस समय का जो कलकत्ता वाला एरिया था, जो नगरीय एरिया था कलकत्ता था, वो नगरीय क्षेत्र था और कलकत्ता के बाहर का जितना भी क्षेत्र था वह सब ग्रामीण क्षेत्र में आता था। फौजदारी के तहत जो ये नगरीय क्षेत्र थे, यहाँ पे भारतीय जज को अंग्रेज अर्थात व्हाइट लोगों और जो भारतीय है इनसे संबंधित मामले का सुनवाई का अधिकार था, उस पर न्याय करने का अधिकार था। लेकिन जो ग्रामीण एरिया था वहां पे भारतीय जज को ये परंपरा बना दिया गया था कि अंग्रेजों के खिलाफ जो भी मुकदमा आएगा उस पर सुनवाई करने और निर्णय देने का अधिकार नहीं था। यह परंपरा था, कानून नहीं था। और कोई ऐसा भारतीय जज उस इलाके में बनता ही नहीं था जो कि अंग्रेजों के खिलाफ सुनवाई करे, मुकदमा करे, आ, सुनवाई करे और जजमेंट दे। ऐसा उनको बनने ही नहीं दिया जाता था। ये लोग इस तरह से कर लेते थे अंग्रेज अधिकारी लोग। फ्रेंड्स, एक बात समझने की है कि जो ग्रामीण एरिया है उस समय में ज्यादातर असम और जो पूर्वी वाला भारत का पार्ट है वो सब एरिया था, वहां पे बहुत बड़े पैमाने पे चाय का बागान लगाया गया था। और इस बागान का जो मालिक होता था वो अंग्रेजी होते थे, जो ब्रिटिश होते थे, अमेरिकन होते थे, जर्मन लोग होते थे, ये लोग ही उस चाय के मकान के मालिक होते थे और ये लोग बड़े पैमाने पे भारतीय मजदूरों के साथ अत्याचार करते थे। जब भारतीय मजदूरों के साथ हुए अत्याचार, जिसमें मारते थे, पीटते थे, अब कभी-कभी ऐसा होता था कि मारते मारते मार भी दिया जाता था। जब ये सब मामला किसी भारतीय जज के सामने आता तो वो जज न्याय करने के दौरान जो अंग्रेज मालिक थे बागान के, उनके खिलाफ जजमेंट दे सकता था, उनको पनिश कर सकता था। इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए वो जो अंग्रेज गोरे लोग वहां थे, वह किसी भी भारतीय जो जज थे उनके, उनके सामने ये मामला जाए ही नहीं, इसका प्रयास करते थे। ये चला ही आ रहा था। लेकिन एक घटना यहाँ पे हुआ कि उस समय में कलकत्ता का जो नगरीय क्षेत्र था वहां पे एक जज थे बिहारी लाल गुप्ता। याद रखिएगा ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो बिहारी लाल गुप्ता थे जो जज, इनका प्रमोशन हुआ। प्रमोशन हुआ तो साथ ही साथ ट्रांसफर भी हुआ। प्रमोट होकर के ये ग्रामीण एरिया में चले गए। प्रमोट होकर के जब वहां पे गए तो इनको जो अंग्रेज से संबंधित मामले थे उन पे जब सुनवाई होती थी तो इनको सुनवाई करने नहीं दिया जाता था। इनको एक बात समझ में आई कि हमारा जो यहाँ पे प्रमोशन हुआ है जिसके तहत कि हमारा पावर एंड अथॉरिटी बढ़ना चाहिए, लेकिन यहाँ तो मेरा पावर घट ही गया। तो इनको लगा कि मेरा जो प्रमोशन हुआ है या डिमोशन हुआ है, इस बात को लेकर के चिंतित हो गए। तो इसी बात को लेकर के इन्होंने एक पत्र लिखा। वो लिखा उस समय में बंगाल के एक उप गवर्नर भी होते थे जिनका नाम था सर एस एल ईडन, और इन्होंने अपनी सारी बातें रिटर्न फॉर्म में, लेटर के फॉर्म में लिख के दिया। सर एस एल ईडन ने इसी बात को, जो उस समय में गवर्नर थे रिपन, बहुत ही सुधारवादी गवर्नर माना जाता है उनको, उनको ये बात लिखा और उनको कहा कि सर ऐसे ऐसे प्रॉब्लम है, एक जज ने हमको ये लेटर लिखा है, तो जरा इसको देखा जाए।
तो रिपन क्या किए कि उनका जो काउंसिल था, उनका जो गवर्नर जनरल का अपना खुद एक परिषद काउंसिल होता था, उसमें एक विधि या लॉ मेंबर थे जिनका नाम था पीसी इल्बर्ट। इनको बोला भाई जरा देखो इसका मैटर है, क्या क्या हो सकता है। तो इन्होंने कहा कि सर ये तो अन्याय है इस जज के साथ, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो रिपन साहब ने बोला कि बताओ क्या करना चाहिए। तो उन्होंने बोला कि एक बिल लाते हैं, एक एक्ट पास होगा, उसमें यह क्लियरली मेंशन होगा कि एक भारतीय जज को भी अंग्रेज अर्थात कोई भी गोरा वाला मामला हो तो उसको सुनवाई करना और उस पर अपना निर्णय देने का अधिकार होगा। और इस तरह से यह बिल लाया गया, यह एक्ट पास हुआ। जब यह एक्ट पास हुआ तो जो उस इलाके के अंग्रेज गोरे थे, अमेरिकन, जर्मन, ये सारे सारे जो है आग बबूला हो गए। इनका बहुत बड़े पैमाने पे विरोध करना शुरू कर दिया। इनका विरोध इतना बड़े पैमाने पे था कि इन लोगों ने यह कह दिया कि रिपन जो उस समय गवर्नर जनरल थे उसको किडनैप कर लेंगे। यह विद्रोह श्वेत विद्रोह के नाम से भी जाना जाता है, अर्थात व्हाइट रिवॉल्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। जब ये बात उस समय में महारानी जो विक्टोरिया थी उन तक पहुंचा तो उन्होंने भी बोला था कि ये जो रिपन किया है, ये जो काम रिपन ने किया है, ये बिना दिमाग वाला काम किया है। तो उन्होंने भी रिपन को समर्थन नहीं दिया था और अंततः रिपन को समय पूर्ण होने से पहले ही अपना त्याग पत्र दे करके वापस चला गया था। फ्रेंड्स, यहां तक तो ये कहानी हुई। बाद में इस जो एक्ट पास हुआ था इसमें कंप्रोमाइज किया गया, एक बीच का रास्ता अपनाया गया। बीच का रास्ता ये था कि जब इस तरह का कोई भी मामला जिसमें कि एक तरफ व्हाइट लोग हो, जब वह किसी काले भारतीय जज के सामने ये मामला आए तो जज को कहा गया कि आप एक जूरी बनाइएगा जिसमें कि 12 मेंबर होंगे और उसमें पंद्रह, इस 12 में से जो 7 होंगे वह अंग्रेज अर्थात व्हाइट होंगे और जो 5 होंगे वो इंडियन होंगे, अर्थात मेजोरिटी में अंग्रेज ही होंगे, व्हाइट ही होंगे, तो फैसला उन्हीं के पक्ष में आना था। साथ ही साथ ये भी कहा गया कि अगर आप जूरी नहीं बना पाएं, अर्थात अगर आपको ये 7 लोग गोरे न मिले, तो आप रिटर्न फॉर्म में अपने से ऊपर के हाई कोर्ट को बोलें कि चूंकि हम जूरी नहीं बना पाए हैं तो इस केस को आप कहीं और ट्रांसफर कर दें, और जो हाई कोर्ट है वो ट्रांसफर कर देता था ऐसे जगह जहां की व्हाइट जज होते थे। इस तरह से यह पूरा चीज जो था पूरे भारतीय लोगों और भारतीय में भी वो बुद्धिजीवी इंटेलेक्चुअल लोग जो कि अभी तक जो विद्रोह होता था, विरोध होता था किसानों के द्वारा, आदिवासियों के द्वारा, मजदूरों के द्वारा, उनके साथ खड़े नहीं होते थे बड़े पैमाने पे। इस श्वेत विद्रोह को देखते हुए, इस इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी को देखते हुए उनका भी दिमाग खुला कि भले ही हम इस ब्रिटिश गवर्नमेंट में अच्छा जॉब कर रहे हैं, एक व्हाइट कॉलर जॉब कर रहे हैं, पढ़ लिख लिए हैं, लेकिन जो हमारा सम्मान है वो नहीं मिल रहा है। तो उन्होंने ये कहा कि जिस तरह से संगठित होकर के ये सारे अंग्रेज इसका विरोध किया है, उसी तरह से संगठित होकर के हमें भी भारतीय के अधिकारों के लिए लड़ना चाहिए। याद रखिएगा, ये बिल जो है, ये एक्ट जो है 2 फरवरी अठारह को पास हुआ था। बहुत ज़्यादा विरोध हुआ। बाद में 28 अप्रैल दो को एक कॉन्फ्रेंस बुलाया गया मुंबई में पढ़े लिखे भारतीयों के द्वारा, जिसमें बहुत बड़े पैमाने पर ये जो अंग्रेज़ विरोध कर रहे थे, उनका विरोध किया गया। इस तरह से एक बुद्धिजीवी इंटेलेक्चुअल लोग जो भारतीय थे, वो एक प्लेटफॉर्म पे आना शुरू किया और बाद में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जैसे एक नेशनल लेवल का संगठन बना। फिर इस तरह से बहुत सारे भारतीय लोग संगठित होकर के अंग्रेज़ों का विरोध करते रहे, अंग्रेज़ों के खिलाफ आंदोलन चलाते रहे, असहयोग आंदोलन हुआ, भारत छोड़ो आंदोलन हुआ और अंततः भारत आज़ाद हुआ। जब भारत आज़ाद हुआ, आज़ाद भारत में जो भारतीय लोग हैं वो अपने मेहनत, अपने बुद्धिजीविता, इन सारे के दम पे पूरे विश्व में छाना शुरू कर दिया। और इसी प्रोसेस में जो rishisunak है, इनके जो पेरेंट्स लोग हैं, वह ब्रिटेन जो है वहाँ जाके बसे और धीरे-धीरे वहाँ के पॉलिटिक्स में आए। और पॉलिटिक्स में आने के बाद इतना प्रभावशाली था उनका काम कि वह आज ब्रिटेन का प्राइम मिनिस्टर बना। अर्थात जो अंग्रेज, जो व्हाइट एक काले जज के सामने अपना मैटर को, अपने मामले को, वो काले जज जज थे और ये जो अंग्रेज थे वो क्रीम, क्राइम किए हुए थे, क्रिमिनल थे। ये क्रिमिनल एक जज, क्रिमिनल व्हाइट था, जज ब्लैक था। इस क्रिमिनल जो कि व्हाइट था, उस जज को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं था जो ब्लैक था। आज वह एक ब्लैक, एक काले प्राइम मिनिस्टर को स्वीकार करने के लिए तैयार है। तो ये जो आप कह सकते हैं कि एक काले प्राइम मिनिस्टर ने अपने पूर्वज जो काले जज का अपमान किया गया था, उनका एक तरह से बदला लिया। फ्रेंड्स, इस चीज को ध्यान में रखते हुए हम आपसे ये कहना चाहते हैं कि भारत के लोगों में बहुत सामर्थ्य है, बहुत प्रतिभाशाली है। भारतीय लोग अगर जो चीज ठान लेता है उसको करके दिखाता है। तो अभी हमारे सामने बहुत सारी चुनौतियाँ हैं जिसका सामना करना है। भारत को दो हज़ार सैंतालीस तक अपना एक जो इनका एक पोजीशन होना चाहिए विश्व में, वहाँ तक भारत को पहुँचाना है। तो ये जो rishisunak वाली घटना है, जो ब्रिटेन का प्राइम, प्राइम मिनिस्टर बना है, ये हमारे लिए एक तरह का प्रेरक का काम करता है कि हम भी अपना पुरुषार्थ को दिखा करके भारत को उस स्थान पे पहुंचाएँ जिसके लिए भारत जो है पहुंचना चाहिए। फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि ये जो टॉपिक आज हमने आपसे शेयर किया आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। इसलिए आपसे मेरा ये हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपना वैल्यूएबल कमेंट दें और अपने दोस्तों के बीच शेयर करें। थैंक यू डियर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।